हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है एसोल सॉल्यूशन। मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। तो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं और वो सोल के फ़िफ्थ सेमेस्टर में बीए प्रोग्राम कोर्स के स्टूडेंट्स हैं। तो आज की नई वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए और उन सभी का जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर हो चुका है। यहाँ पर जो एक्स स्टूडेंट्स थे या फिर जिन स्टूडेंट्स की पहले ई आर आ रखी थी उनके भी जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर कर दिए गए हैं। रिज़ल्ट देखने के लिए सिंपली आपको इस विंडो पे आना है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। रिज़ल्ट देखने के लिए आपको वेरियस बस कुछ ही स्टेप फॉलो करने हैं। सबसे पहले आप सभी को यहाँ पर अपना कॉलेज नेम सेलेक्ट करना है। आप नीचे आएंगे स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग, आप अपने आई कार्ड पे देखकर इसमें चेक कर सकते हैं कि आपका ईस्ट में है, नॉर्थ में है, मेल हो या फीमेल, आप इस तरीके से देख सकते हो। इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर अपना एग्जामिनेशन रोल नंबर टाइप करना है। इसके बाद में आप अपना जो डीओबी है, डेट ऑफ बर्थ, आप उसको डे, मंथ और ईयर के अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको कैप्चर कोड क्लिक करना है, यहाँ पर फिल करना है और इसके बाद में प्रिंट स्कोर कार्ड जो आपका ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका रिजल्ट ओपन हो जाएगा। हो सकता है किसी भी स्टूडेंट्स को कि रिजल्ट के अंदर उनकी कोई भी गड़बड़ी हो, जैसे उन्होंने एग्ज़ाम दिया था परंतु उनके एग्ज़ाम में एब्सेंट लिखा आ रहा है या एन लिखा आ रहा है, या फिर आपका एग्ज़ाम आप सभी के लिए अच्छा गया था लेकिन आपका रिजल्ट नेगेटिवली आ रहा है, तो दोनों का अलग केस होता है। जिन बच्चों का एब्सेंट आ रहा है या एन लिखा आ रहा है तो उनको क्या करना होगा, दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो एग्जामिनेशन ब्रांच पे जाना है और विंडो नंबर सेवन पर आपको अपने रिजल्ट से रिलेटेड बात करनी है। दूसरी चीज़, जिन बच्चों का रिजल्ट में ई आर आ रहा है, एग्ज़ाम अच्छा गया था, तो वो या तो रीवैल्यूएशन करा सकते हैं या रीचेकिंग करा सकते हैं। तो रीवैल्यूएशन आपका सबसे अच्छा तरीका है। दूसरी चीज़, आप यहाँ पर ये भी कर सकते हो कि आप अगले सेमेस्टर में अपना एग्ज़ाम दे सकते हो। आपको याद रखना है एक तीन पाँच ये आप सभी के जो एग्ज़ाम होते हैंगे ये आप सभी के दिसंबर सेशन में होंगे, दो चार छः जो होंगे वो जून में होंगे। तो आपका जो भी एग्ज़ाम होगा आप फिर दिसंबर में होगा जिन बच्चों का ई आर है। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें। मिलते हैं हम आप सभी से अपनी अगली वीडियो में।